कि मैं भी एक परिवार रखता हूँ, लिकिन मैंने अपने उस छोटे दायरे में कभी परिवार को नहीं माना, मैंने माना है कि पूरे हरिणा की जनता, 2.87 लाख लोग, लगबग 72 लाख परिवार, ये सब मेरा परिवार है, और इस नाते से आप मेरे परिवार के साथ ही हैं, मेरे भाई बेन हैं, अब आपकी तकलिफ जब बढ़ती है, तो उस तकलिफ को मैं भी महसूस करता हूँ, कि किस प्रकार की तकलिफें 60 वर्ष की आयू क के बाद हो जाती है, इन तकलिफों को दूर करने के लिए हमने एक प्रोग्राम तो बहुत शुरू किये हैं, परिवार के नाते भी, व्यक्ति के नाते भी, साथ ही एक बात जो हमको सब को स्वर्ण हैं, कि कुछ वर्ष पहले हर्याना के अंदर ऐसे एक परिवारों के लिए ऐसे व्यक्तियों के लिए जिनके आईू साथ हर से उपर हो जाती है, उनको एक सम्मा निधी के नाते भी योजना शुरू की थी, और वो योजना शायद सो रुपे के आसपा से शुरू होई थी, समय बढ़ते बढ़ते उसमें बढ़तरी होई, और मुझे धान है कि जब 2014 म हम लोगों ने सरकार समा ली, तो उस समय ये पेंशन एक हजार रुपे मासिक थी, हमें लगा कि इसमें बहुत कमी है, इसको बढ़ाना चाहिए, लगाता हर वर्ष 200 रुपे, 200 रुपे, 200 रुपे, इस नाते से बढ़ते बढ़ते, और अभी एक अपरेल अगला जो 2023 का महिन शुरू होने वाला है, उस समय ये हमारी जो पेंशन है, जो सम्मान निदी है, ये 2750 रुपे हो जाएगी, कहां 1000 रुपे, कहां 2750 रुपे, अब इस नाते से हम अपने प्रदेश के लगबख साड़े अठारा लाक बजरुगों को, ये हर महीने राशी पहुँचाते हैं, 460 क्रोड रुपे से उपर, ये राशी हर महीने पहुचती है, जब ये क्रम चलता हूँ, अपने वर्षों तक देखा, एक बात और ध्यान में आई, कि ऐसे सब भुजर्गों को, अपनी जब 60 रुपे होने के बद नई पैंशन बनानी पड़ती है, तो उनको दफ्तरों के चक खड़े हो जाते हैं, उस नाते से एक तकलीफ हैं, एक धक्के जो खाने पड़ते थे, ये एसास जब हमको हुआ, तो मैं लगा कि ये बहुत एक अन्यायपूर्ण एक विवस्ता है, इसको बदलना चाहिए, हमने इसमें बदल करके, जब परिवार पैचान पत्र बनाया, औ हमारे पास आ गया, तो उस परिवार के डाटा के अंतरगत हमको पता लगा, कि कितने ऐसे व्यक्ति हैं, जो कब 60 वर्ष के होने वाले हैं, आईउ के हिसाब से, उसकी जानकारी हमें तुरंत मिलने लग गई, अब दो ही कंडिशन है, किसी भी बुदर्ग की वो पैंशन शु हो, या तो व्यक्ति, 60 वर्ष का हो गया है, और या फिर, जो 60 वर्ष का हुआ है, वो दोनों पति-पतनी की आये, ये 2 लाख रुपे से कम होनी चाहिए, जब ये 2 लाख रुपे की बात आई, तभी भी धहन में आया, कि या 2 लाख रुपे कम नहीं है, हमें लगा 2 लाख र पनाई, कि जिस महिने में 60 वर्ष का वेक्ति हो जाए, उसको तरंत अगले महिने से अपने आप पेंशन शुरू हो जाए, मातर एक कागस पर आपको साइन करना होगा, कोई भी सरकारी करमचारी आपके हाँ, आपकी सहमती लेगा, क्योंकि सहमती लेनी भी आवशक है, बहु से लोग हैं, जो शायद ऐसे अवस्था के बाद भी, उनको लगता है कि इस पेंशन का सरकार के उपर बोज न डाला जाया, तो अपनी सहमती भी परकट करते हैं, उसी में से वस्था निकली, कि एक बार 60 हर्ष का होते ही, एक सहमती पत्र पर हस्ताक्षर दूर लेने हैं, एक ही मेंने के अंदर-अंदर, वो सहमती पत्र के साइन भी हम कराते हैं, और उसके बाद उन लोगों से जो सहमती पत्र देते हैं, अपने आप ही और ये जो पेंशन है, ये जाना शुरू हो जाता है, हमने लगभग 6 मेने पहले इस वस्था को शुरू किया था, और इ के साथ टेलिफोन का संपर करके और ये बाचित कर रहा हूं, निक्षित रूप से आपके मैं अनुभवी बाद में सुनना जाहूंगा, कि इस ऑटोमेटिक पेंशन बनने में, कहीं आपको कोई कठाई तो नहीं आई है, मुरा पुरा विश्वास है, कि ये कठाई नहीं हुई है, उसमें भी लगबत साधे ठारा लाग परिवार जो मैंने बताया है, उनको ये पेंशन दे रहे हैं, और इस पेंशन के माध्यम से, मुझे ये भी ध्यान है, कि आखर तो हम परिवार वाले लोग हैं, हमारे बेटे, बेटियां, पोते, पोतियां, हमारे सब परिव रही है, लगबत साड़े साथाइस सो रुपय की जो अब योजनाद अपरेल से बनी है, ये भी एक दावे के साथ मैं कह सकता हूं, कि इतनी राशी किवल हरियाना परिशी है, जो ये साड़े साथाइस सो रुपया और ये दे रहा है, और किसी परदेश में इस प्रकार की व परशी हुई है, तो साथ हश होने के बाद आखिर व्यक्ति का शरीर स्वस्त रहता है, काम करने योगे रहता है, तो हमें अपने इस आयू के पड़ाव में आकर के अपने काम के साथ साथ सामाजे कामों में भी जाना चाहिए, ऐसे जितने भी हमेरे रिटार्ड लोग हैं, जितने ऐसे बजर्ग हैं, या नौजवान भी हैं, जो अपने आप एक स्वेम सेवक के नाते, एक वलंटियर के नाते काम कर सकते हैं, उनका भी एक पोर्टल बनाया है, उनको हम रेजिट्रेशन कराते हैं, और रेजिट्रेशन कराने के लिए, अगर अपना मन मानें, कि हमक है, हमारे जो दोते दोतियां, पोते पोतियां, और हमारी बहुएं, हमारे दमाद, एक परिवार, दूसरा परिवार, ये सारा समाज, ये भी एक परिवार है, वसुदहयव, कुटुमवकम, ये बात हमारे रिशिव उन्यों ने भी हमेशा कही है, कि अपना जो मन है, ये बड़े हिर्दे के लोग वही होते हैं, वसूद है वो कुटमबकम, जो पूरे विश्व को, पूरे संसार को अपना परिवार मानते हैं, आकर अपनी सोच हमको बड़ी करनी चाहिए, और अभी तक हमने शायद अपने परिवार पालन पोशन में ही सारा समय लगाया होगा, ले कभी भी कोई एक अकेला विखती, या एक अकेला परिवार, ये अपने आप में पूर्ण इकाई नहीं हो सकते, अपने आप में सारा काम अपने आप नहीं कर सकते, हमको प्राया सभी काम करने के लिए समाज की व्यावशक्ता होती है, यदि सारे समाज के हम चिंता करेंगे, तो समाज हमारी भी चिंता करेगा तो इसलिए वालिंटियर बनने के लिए हमने जो पोर्टल बनाया है उस पोर्टल के बारे में मैं बताता हूँ उसका नाम है समर्पन.gov.in अंगरीजी का ये शब्द है आपको अगर नध्यान में आए तो आप निश्चिद रूप से आपके गाओं में जो भी कोई कम्प्यूटर के नाते से जो कोई वहाँ सांजा सेवा केंदर है अस्वाज इसको CSC कहते हैं या अतल सेवा केंदर कहते हैं या कोई भी कम्प्यूटर जानने वाला व्यत्ती उसको हम बता सकते हैं कि मैं भी अपना नाम वालेंटियर इसनाते से उसमें जुड़वाना चाहता हूँ तो इसनाते से हम और वालेंटियर बन सकते हैं हमने इस प्रकार की सेवाएं बहुत जो खास करके बज़र्बों के लिए तो शुरू की हैं समाज के हर वर्ग के लिए हम परिवार पैचान पत्र के माध्यम से उनकी योग्यता के उनकी ख्षमता के साब से उनकी स्थिति के साब से खास करके आर्थिक स्थिति के साब से बहुत सी योजना हमने शुरू की हैं हमने इस परिवार पैचान पत्र के अंदर जितने भी नागरिक हैं अर्थात दो क्रोड़ स्तासी लाग इनको छे भागों में बाटा है जिरो से छे वर्ष तक जब बच्चे होते हैं बहुत छोटे बच्चे आफर उनकी भी संभाल करनी होती है हमने महिला वाल कल्यान विभाग के नाते से उनको जिमा सुपा है हमारी आगनवाडी वर्कर्स हमारी आशा वर्कर्स हमारे जो क्रेच हैं हमारे जो स्कूल हैं जहां जहां यह बच्चे पढ़ सकते हैं और जो हमारा इनके स्वास्त को ठीक रखने के लिए या इनको कोई आग परिवारों के इनको स्कूल शिक्षा का जो विभाग है, वो इनकी चिंता करता है, ये सब आलग पढ़ने के लिए जाएं, कोई बच्चा ऐसा तो नहीं है जो किसी स्कूल में पढ़ने ही रहा है, घर में ही रहता है, या उसको कोई सभाव के नाते से कोई कही गलत आद तो न हमारे colleges हैं ये जो विभाग इन 18 से 25 वर्षवालों की जिन्ता करेगा या तो पढ़ाई करेंगे या फिर अपने हुनर को विक्षित करने के लिए skilling development के नाते से ये उनकी जिन्ता करेंगे कुछ लोग जो रोजगार करना चाहते हैं उनको रोजगार दिलाने के वस्था करेंगे तो ऐसे सब युवा ये युवा वस्था ऐसी होती है इस समय समालना बहुत जरूरी होता है दिशा देना बहुत जरूरी होता है तो हमारे यु जो स्पोर्ट्स में काम करते हैं जो कहना के नौकरी की तलाश करते हैं तो इस नाते से इनके यूगकों की जगतिविधिया में ये भाग ले और हर किसी को अपने परिवार पालन के अंदर सयोग करने के नाते रोजगार प्राप्त हो ये काम हो उसके लिए भी करते हैं ये भी प्राया प्राया सब लोग अपने काम में लग जाते हैं, कोई छोटा काम करे, बड़ा काम करे, नौकरी करे, दुकान करे, उद्योग करे, इन सब के जिम्में अपने परिवार का पालन कोशन होता है, इनको किसी परकार की कठराई ना आए, ये भी काम उनके जिम्में लगाया हैं ऐसे सब लोगों के लिए जो हमरा सेवा विवाग है सेवा विवाग के जिम्में ये लगाया है कि साथ वर्शे लेकर और जितनी वर्श तक के आयू प्रभूने हमको दी है उस वर्श सक्सब की संभाल ये सब करें विशिश तोर पर इन सब वर्गों के लिए स्वास्त का की विशे ऐसा है जो हर किसी को पर लागू होता है कि स्वास्त ठीक रहे व्यक्ति स्वस्त रहे तंदूस्त रहे और अगर कहीं अस्वस्त होता है बिमार होता है तो उसका इलाज ठीक हो जाए इलाज ठीक करने के नाते हमारे दे जो है वो कहीं उसकी कमर न तूड़ जाए क्योंकि गरीब परिवारों को लाखों रुपय का इलाज का खर्च देना यह संभव नहीं है इस नाते से उन्होंने हर गरीब परिवार के लिए पांच लाख रुपय तक का यह जो स्वास्त भीमा है यह लागू कराया है आयूश्म हैं उन सब को इसका लाब मिले और इसमें 29 लाख से भी जादा परिवार इसमें कवर हो रहे हैं अब हमको धहन में आया आखर एक सी भी बहुत आये ऐसी है जिसमें शायद इस से उपर के लोग को भी कठाई आएगी तो इस वर्ष के बजट में हमने इस आये को बढ़ा करके तीन लाख रुपया पर्ती परिवार ये आए रख करके और थोड़े से पैसे लेकर थोड़े पैसे याने 125 रुपया महीना अर्था 15 रुपया साल इतना पैसा लेकर के भी। उन की जो सॉहस्थ बिवायोजना उनको भी इसको ईफर किया है ताकि वो इसको ले सके और से उपर के आयू के जो लोग हैं उनकी विशेश चिंता आपको करनी होती है तो हमने अपने जितने भी वालन्टियर्स हैं इनके जमें ये लगाया है वालन्टियर्स वो जनता में से भी आते हैं और हमारे कि वालन्टियर बन करके ऐसे बजर्ग जिनकी आयू 80 साल से उपर हो गई है इनकी देखवाल करने के लिए कम से और कुछ ना करें महीने में एक बार जाकर उनका हाल चाल पूछें कोई अस्वस्थ है कहीं किसी की परिवार के अंदर से ती ऐसी तो नहीं है कि परिवार में लोग ऐसे हैं जो 80 वर्ष से उपर हैं बिन सवा 2,2 लाख लोगों की पी चिंता हमको करनी चाहिए यह अमरे बज़र्ग हैं और बज़र्ग हमारे मता पिता के बराबर होते हैं तो हम अपने मता पिता के बराबर बज़र्ग 80 साल 90 साल 100 साल से बहुपर की आयू के लोग आज उन बज़र्गों को जरूर देखवाल करें सरकार ने की उजना बनाई है ऐसे बज़र्ग जो अकेले रहते हैं क्योंकि ये भी एक बड़ी संख्या है जो आज ध्यान में आता कि 80 साल से उपर की उम्र है और अकेले रहते हैं ये संख्या भी कम नहीं है ये संख्या 28,000 लोग ऐसे हैं जो अकेले रहते हैं और जिनकी आये वो लगभग 180,000 रुपे तक है तो इनकी भी चिंता हमको सबको करनी है तो ऐसे परिवारों को जो अकेले अकेले हैं उनका बड़त मुश्किल है उनको अपने जिवन यापन करना उनको परिवार की साहिता नहीं मिल र हमको संभालने की आवसकता है कि जिस परिवार को पाला को साह बजरुग ने वो बच्चे उन परिवार उन बजरुगों की जरूर उसकी देखवाल रखें उनकी चिंता करें आकर उन्होंने आज तक हमको पाला है आज जरूर उनकी आवसकता है उनको साहिता करने की तो हम सा जार पेसे कम हैं ऐसे भी 3600 लोग हैं अब ये 3600 लोगों के हलत क्या होती होगी जब हमने इसका विचार किया तो हमने गोशना की है कि अब अपरेल से इन सब लोगों के लिए जो व्रिद आश्रस्थल सिवाश्रम वरिष्ट नागरिक सिवाश्रम इन से वाश्रम में उनको हम कहेंगे कि आगर के जाकर के वह वहां रहें ताके उनकी अपनी द्यफिकत कोई भी आफ़र्षटा है चाए वो बिमारी की है चाए उनके रहन सैन की खाने पेने की चाँ रहने के स्थान की कपड़ों की कोई भी आफ़र्षटा वो उनके मुपूरी करेंगे और ये सरकार की विष्था में सब रहें ताकि अगर वो सहमत होंगे उन सब को हम इन सेवा आशरों में रखेंगे इस परकार मेरा तो आप लोगों से यही है कि हम लोग इन सब चीजों को समझते हुए हम समाजे प्राणी हैं तो समाज के नाते से हम लोग इन विष्वों के उपर आगे बढ़ें एक विष्वे जरूर में ध्यान कराना चाहूंगा कि बहुत लोग ऐसे भी हैं छोटे मुटे लालच के कारण से कई बार तो वो परिवार के अंदर रहते हैं फिर भी उनको लगता है शायद अलग फैमिली अलग परिवार इसका आप रिष्वेशन कराएंगे तो कोई लाब हो सकता है और उस छोटे लाब के कारण से वो अपना रिष्वेशन अलग से करा लेते हैं अब बड़ी हरानी की बात है कि हमारे हाँ अलग सिंगल फैमिली मेंबर जो परिवार जो ऐसे गिने हैं वो लगबग 28,000 जैसे मैंने बताया है ये 28,000 लोग 80,000 से उपर के हैं जिन्नों ने सिंगल फैमिली मेंबर पर लो पर रिष्वेशन कराया है और जो सब मेंबर्स को लगा लिया जा यानि सिंगल मेंबर फैमिली आयू का धान न रखें तो ये लगवग धाई लाग से भी उपर हैं तो इन सब लोगों को भी जरूर धान करना चाहिए कि अगर हम सिंगल मेंबर फैमिली हैं हमारी कोई और सायता नहीं करता है हम अकेले रहते हैं किनी भी कारणों से तब तो ठीक है अन्यता परिवार में रहते हुए सिंगल मेंबर फैमिली इसका रिश्टरिशन न कराएं क्योंकि इनकी सब की जाच तो होती ही है आकर कोई भी काम बिना जाच के वो आगे बढ़ने वाला नहीं है इसलिए उस जाच करके ही हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे और कहीं ऐसा नहों कि आज अपने आपको आपने सिंगल मेंबर फैमिली इस्टर कराया है और कल को जाच में बात सत्य न पाई जाए हमारा मेंबर जो मेंबर्शिप परिवार की वो समापत हो करके हमको वापिस उसी मेंबर में जाना पड़े यह कोई अच्छी बात नहीं है आज ही हम लोग अपने आपको संभाल करके जो तथे हैं जो उचित बाते हैं उनको अगर आप दर्ज करेंगे तो मैं आपको इश्वास दिलाता हूँ कि कोई गरी परिवार है उसकी हर परकार की जिनता राशनकार के नाते से और्टमेटिक राशन बनते हैं राशनकार बनते हैं अब उसके लिए कई जाना नहीं पड़ता है इसी परकार अगर किसी परिवार की सिर्फ पर छट नहीं है परदानमत्री आवास योजना के अंतरगत उनको मकान मिलता है कोई वक्ती बिमार होता है तो उसको आयुशमान के नाते या चिरायू योजना के नाते पाच लाख रुपे तक उसकी बीमा की भी चिंता हम करते हैं उनके बच्चों की पढ़ाई की भी हम चिंता करते हैं और तो और कोई वक्ती आगे चल करके भी बमार नहो उनकी स्वास्त की जाच करने के लिए भी हमने की योजना बनाई है निरोगी योजना अर्थात इसमें भी हर वर्ष या दो वर्ष में कम से कम हर वार एक वक्ती का एक बार उसका स्वास्त जाच जाच जरूर हो इसके लिए भी निरोगी योजना बनाई गई है हमारे जितने भी CHCs हैं, PHCs हैं, हॉस्पिटल्स हैं और अब तो हम इस काम में प्राइबट जो हस्पिताल हैं उनकी विस्था भी कर रहे हैं, ये साई हस्पिताल उनकी विस्था को भी इसमें जोड़ा गया है ताके हर व्यक्ती का 25 तरह के जो टेस्ट हैं दो साल में एक बार उसका जरूर हो जाए अगर कोई छोटी बड़ी बिमारी मनो शरीर में पड़ी है हमको पता ही नहीं लगता है कहीं आगे चल करके वो भेंकर रूप ले इससे पहले ही समल जाए और समल करके उसकी छोटे मुटे की इलाज की जो बाते हैं उसको हम और अभी से कर पाएं व्यक्ती बिमार नहो इसके लिए भी हमने जो है आयूश विभाद को सक्रिय किया है ताके हमारा रहन सैन, खान पान, हमारा शारीरिक व्याम, खेल कूद इसकी और भी हमारे लोग जो हैं वो आगे बढ़ें ताके आखर तो बिमार ही क्यों हो बिमार नहो इसके बहुत लाब है बिमार होने के बाद, इलाज तो कराने के खर्च होगा ही होगा हमारा समय बरबाद होगा, हम काम करने से भी गए मानो अगर एक मैना इलाज के लिए हमको लगाना पड़ता है तो एक मैना आखर काम का जो नुकसान है हमारा अपना भी नुखान है, परिवार का भी है, देश का भी है इसलिए स्वास्त रहें, आस्वास्त ना हो इस पर भी हम पूरी योजना बना रहे हैं तो मित्रो आज जो है इस नाते से मैंने उनी बंदों से बाचित की है जिन लोगों की पेंशन की नई योजना बनाई हमने ओल्डेज पेंशन, व्रिद्धवस्ता पेंशन, इसके नाते जिनको आटोमेटिकली अपन्या पेंशन बन गई, ऐसे लोगों से मैंने बाचित की है आपने मेरी बाचित को बहुत ही ध्यान प्रोग सुना है आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ